नमस्कार दोस्तों NTV Motivation YouTube Channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है चारक के नीती की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ चारक के नीती को अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें लेकिन उससे पहले करपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों महिलाओं को घर की लक्ष्मी माना जाता है शादी के बाद जिस घर में वो जाती है उसका भाग्य उस घर से जुर जाता है अगर वो चाहें तो उस घर को स्वर्ग बना देती हैं लेकिन दोस्तों कई बार महिलाओं जाने अन जाने में ऐसी गलतियां कर बैठती हैं जो ना सिर्फ घर में कंगाली लाती हैं बलकि इस से उनके पती की तरक्की में बाधा आती है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ कामों के बारे में बताएंगे जिनसे की महिलाओं के पती की तरक्की रुक जाती है पहला काम सुबह देर से उठना दोस्तों महिलाओं घर की लक्षमी होती हैं ऐसे में उन्हें सुर्यास्त के बाद महिलाओं को कभी भी सोना नहीं चाहिए इससे ना सिर्फ धनकी कमी होगी बलकि आपके पती की तरक्की में बाधा आएगी दूसरी बात नाक पर गुस्सा रखना दोस्तों शास्त्रों में कहा गया है कि जहां शांत सौभाओं की महिलाएं अपने घर को सौर्ग बना देती हैं बहीं उनका गुस्सा सब कुछ बिगाड भी सकता है ऐसे में बेहतर होगा कि आप अपने गुस्से पर काबू रखें जिस सिस्त्री के घर में कलह और कलेश का माहौल बना रहता है बहा माता लक्षमी का कभी भी बास नहीं होता तीसरी बात जाडू को पैर मारना दोस्तों जाडू को पैर ये ठोकर मारने से माता लक्षमी नाराज हो जाती है क्योंकि ये उन्हीं का रूप है इतना ही नहीं इससे गर में दरिदरता भी आती है इसलिए कभी भी जारू को पैर ना मारें इसके अलाबा घर की महिलाओं को कभी भी घर के अंदर गंदगी और जूटे बरतन नहीं रखने चाहिए क्यूंकि इससे भी माता लक्षमी नाराज होती हैं साथ ही ये कंगाली के साथ अन्य कई परेशा कई बार महिलाओं को बाल भी धोती हैं और बालों में कंगी भी करती है लेकिन सूरियास्थ के बाद महिलाओं को कंगी नहीं करनी चाहिए और ना ही तूटे हुए बालों को घर से बाहर फेकना चाहिए इससे घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव पड़ता है इसके अलाबा सोरियास्त के बाद जाडू पोचा ना लगाएं इसके साथ ही सोरे ढलने के बाद किसी को उधार नहीं देना चाहिए साथ ही दिन ढलने के बाद दूद, दही, प्याज और लहसुन किसी को ना दें इससे आपके घर की लक्षमी दूसरे के घर चली जाती है पाचवी वाद किसी को ना दें अपनी ये चीजें शादी शुदा महिलाओं को अपनी सिंदूरदानी, बिंदी, पायल और चूडी किसी के साथ शेर नहीं करनी चाहिए इससे ना सिर्फ आपके रिष्टे में प्य ये दे देती है, ऐसे में कपड़ों तक की बात तो ठीक है, लेकिन कुछ महिलाएं अपना सिंदूर भी दूसरों को देती है, जो कि शास्तरों में गलत बताया गया है, सुहागिन महिला को अपने सुहाग की निसानी कभी किसी को देनी नहीं चाहिए, दोस्तों आज का अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपको इस वीडियो में सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया, हमें कमेंट में जरूर बताएं, और इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविश्य में आने बाली हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें मैं मिलता हूँ आप से एक ऐसी ही मोटिवेशनल इंसफाइरिंग लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए इस्टाय मोटिवेट इस्टाय फि कर दियर लेष्गा कर दियर लेष्गेति है।